नमस्कार दोस्तों, PET POOJA RECIPES में मैं पूजा एक बार फिर से आपका हार्दिक स्वागत करती हूँ। और इस वीडियो में मैं शेयर कर रही हूँ रोज़मर्रा की ज़िंदगी में काम आने वाले बहुत ही useful kitchen tips. पर वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत कर लें। तो चलिए शुरू करते हैं kitchen tips के इस सिलसिले में। मेरा पहला टिप है प्रेशर कुकर के विसिल को लेके। कई बार जब हम दाल और सब्ज़ी छौंक के कुकर बंद करते हैं तो उसमें इस तरह से विसिल नहीं आती है, क्योंकि साइड में वेंट बन चुके होते हैं और वहाँ से प्रेशर जो है वो रिलीज़ हो जाता है और कुकर में सीटी नहीं आती है। तो इसको तुरंत ठीक करने के लिए क्या करें, आपको गैस को बंद कर लेना है और कुकर का ढक्कन अभी गर्म है तो बहुत सावधानी से रिंग को इस तरह से निकाल के अलग कर लेंगे। गर्मी की वजह से ये रिंग एक्सपांड हो गई है, तो अब इसके लिए हम क्या करेंगे, आपके फ्रिज का जो फ्रीज़र वाला एरिया है उसमें थोड़ी देर के लिए आप रिंग को रख के और फ्रीज़र को कर दीजिए बंद, क्योंकि गर्मी की वजह से रिंग एक्सपांड हो गई और फ्रीज़र में होती है ठंडक, तो ठंडक की वजह से रिंग फिर से श्रिंक हो जाएगी। और 10 से 15 मिनट तक फ्रीज़र में इसको ऐसे ही रखा रहने दीजिए और उसके बाद दरवाजे को खोल के रिंग निकाल लीजिए। ठंडक की वजह से रिंग आपकी अब श्रिंक हो गई है और ठंडी हो गई है। तो अब इस रिंग को वापस अपने प्रेशर कुकर के ढक्कन पे चढ़ा दीजिए। ये देखिए बहुत बढ़िया बैठ गई है रिंग कुकर के ऊपर और सारे वेंट बंद हो गए हैं। तो बस अब ढक्कन को लगाइए और जितनी चाहे उतनी सीटियां बजा के अपनी दाल को बढ़िया से गला लीजिए। पर एक बात का ध्यान रखिएगा कि ये जो उपाय है ये टेम्परेरी है, जैसे आपको तुरंत दाल गलानी है, अभी मार्केट जाने का समय नहीं है तो ये कर सकते हैं, बट हाँ टाइम रहते रिंग चेंज करवा लें। दोस्तों आजकल मिठाइयों के दाम तो आसमान छू रहे हैं और साथ ही हाइजीन का भी इशू है, तो ऐसे में घर में ही मिठाई बनाना सही है। तो मेरा अगला टिप है ghevar को लेके। ghevar को कुरकुरा करने के लिए उसके जो मैदा का बैटर है उसमें 2 कप मैदा के हिसाब से उसमें 1 चम्मच बेसन मिला दें। उसके बाद घी और बर्फ़ को इस तरह से मिक्सी में फेंट के पहले आधा बेसन आप इसके अंदर मिलाएं और एकदम चिल्ड ठंडा पानी इसमें डालें। जी हाँ, ठंडे पानी से ही ghevar का बैटर बनाएं, बहुत अच्छा और जालीदार ghevar बनेगा। और उसके बाद मिक्सी चला लें एक बार और बाकी का बचा हुआ बैटर डाल के पूरा बैटर इस तरह से तैयार कर लें। तो बेसन डालने से एक तो ghevar बहुत ही कुरकुरा बनता है। तो ये देखिए फिर से ठंडा पानी डालें और बैटर को रेडी कर लें। और जब ये बैटर इस तरह से तैयार हो जाए तो ghevar को क्रिस्पी बनाने के लिए इसमें हम डालेंगे नींबू। तो बिल्कुल आधा नींबू हम इसके अंदर ऐड करेंगे काट के। तो क्रिस्पी बनाने के लिए दो चीज़ें आपको डालनी है ghevar में, एक तो मैदा के साथ 1 चम्मच बेसन और ghevar के घोल में डालेंगे आधा नींबू। इससे क्या होगा, आपका बहुत ही क्रिस्पी ghevar बन के तैयार होगा। और इस तरह से घोल बनाने के बाद जैसे नॉर्मली ghevar बनाते हैं वैसे ही बना लीजिए। जैसे मैं यहाँ सॉस पैन में बना रही हूँ, चायदानी में, तो आप घी गरम कीजिए सॉस पैन में और इस तरह से थोड़ा-थोड़ा बैटर डाल के कुरकुरा ghevar तल के तैयार कर लीजिए। तो बस ये एक बहुत ही यूज़फुल टिप है। इस तरह से जब घर में मिठाई बनाते हैं तो किफ़ायती तो बनती ही है, साथ ही बिल्कुल साफ़ सुथरे तरीके से बनती है, तो कहीं कोई शक की गुंजाइश नहीं रहती। इस तरह से आप ghevar बनाइए और फिर देखिए कितना कुरकुरा ghevar आपका बनके रेडी होता है।
और ये देखिए, नींबू और बेसन डालने से कितना बढ़िया रंग आया है और कितना क्रिस्पी ghevar बन के तैयार हुआ है। ghevar तलने के बाद चाहिए तो इस पे मैंगो रबड़ी लगा लीजिए या रोज़ रबड़ी, ये आपकी पसंद पे है। तो मिठाइयों की बात चली है तो लगे हाथ kajukatli को सॉफ्ट कैसे बनाएं ये भी देख लें। kajukatli की चाशनी में काजू और मिल्क पाउडर डालने के बाद जो kajukatli का हमारा डो तैयार होता है उसको इस तरह से सेलोफोन शीट या कोई मोटी प्लास्टिक की शीट पे हथेलियों से इस तरह से मसल लें। इससे क्या होता है, काजू के अंदर का जो घी है वो रिलीज हो जाता है और आपकी kajukatli बहुत सॉफ्ट बनती है। हलवाई इसी तरह काजू बर्फी बनाते हैं, जिससे देखिए बर्फी पे बहुत अच्छी शाइन और ग्लेज आ जाता है। मेरा नेक्स्ट टिप है कि लहसुन को छील के फ्रिज में स्टोर कैसे करें। तो इस तरह से सबसे पहले लहसुन की हम 12-15 गांठें ले लेते हैं। अब इन लहसुन की गांठों को अच्छे से खोल के इसमें से खराब और बेकार लहसुन निकाल दें और उसके बाद आधा ग्लास पानी डाल के इसे 10 से 15 मिनट ऐसे ही रख दें। और 15 मिनट बाद लहसुन का सारा पानी ड्रेन कर दीजिए और देखिए इसका जो छिलका है ये अच्छे से फूल गया है और बिल्कुल आसानी से स्लाइड होके ये लहसुन छिल रहा है। मुझे कोई एक्स्ट्रा एफर्ट इसमें नहीं लगाने पड़ रहे हैं, ये देखिए। और बिल्कुल इसी तरह से आसानी से 15 मिनट में मैंने सारा लहसुन छील लिया है, क्योंकि छिलका इसका फूल गया था। तो देखिए कितना सारा छिलका एकदम आसानी से अलग हो गया है। अब इसको पंखे में हम 15-20 मिनट के लिए सुखा लेते हैं, क्योंकि फ्रिज में हमें इसे स्टोर करना है। हमने इसको भिगोया था, थोड़ा सा सुखा लें, उसके बाद एक बॉटल में इस तरह से इसे भर लें। और ये बॉटल 20 से 25 दिन आराम से फ्रिज में आप स्टोर करके रख सकते हैं। और क्योंकि आपने छिलके को गीला करके छीला है, तो अगर आप पंखे या कूलर के आगे बैठ के लहसुन छील रहे हैं तो लहसुन का छिलका इधर उधर उड़ेगा भी नहीं। तो एक दूसरा फ़ायदा ये भी है कि घर इस तरह से आपका साफ रहेगा। तो इसको अब हम रख देते हैं फ्रिज में और जब भी हमें ज़रूरत हो लहसुन की, आप इस तरह से निकालिए, ढक्कन खोलिए, अपनी ज़रूरत का लहसुन निकालिए और फिर से इसे फ्रिज में दोबारा से स्टोर कर दीजिए। मेरा अगला टिप है वे को लेके। वे जो है वो वो बचा हुआ पानी होता है जो पनीर बनाने के बाद नीचे बच जाता है और ये वाटर बहुत ही पौष्टिक होता है। जिम में जाने वाले और वर्कआउट करने वाले लोग जो वे प्रोटीन के महंगे महंगे डब्बे खरीद के खाते हैं, वो इसी वे वाटर को सुखा के बनाया जाता है, तो ये बहुत ही पौष्टिक होता है। तो पनीर बनाने के बाद इस बचे हुए पानी को आप कभी भी फेंके नहीं, आप चाहें तो उससे इस तरह से आटा गूंद के तैयार कर सकते हैं, जिससे कि उसका प्रोटीन कंटेंट जो है वो और बढ़ जाएगा। या फिर अगर आप दाल बना रहे हैं तो प्रेशर कुकर में सादे पानी डाल के दाल गलाने की बजाय ये वे वाटर डाल के आप दाल बना सकते हैं। अगर आप कोई रस्से वाली सब्ज़ी बना रहे हैं, जैसे कि पनीर की ही सब्ज़ी अगर आप बना रहे हैं तो उसमें रस्से की जगह आप डाल सकते हैं ये वे वाटर। आप बड़ियाँ, न्यूट्री या कोई भी सब्ज़ी बना रहे हैं उसमें ये वे वाटर यूज़ कर सकते हैं। जैसे ये देखिए, यहाँ मैं इस तरह से आटा इससे लगा रही हूँ और कितना नरम आटा लग के तैयार हुआ है और इसकी पौष्टिकता तो कई गुना बढ़ ही गई है।
अब चलिए देखते हैं किचन की ही सामग्री से एक ब्यूटी टिप। तो यहाँ मैंने लोहे की एक कढ़ाई ली है और इसमें हम बनाएंगे एक बहुत बढ़िया हेयर पैक। मैंने यहाँ ले ली है मेहंदी। कोई भी हाथों में लगाने वाली नॉर्मल मेहंदी आप ले सकते हैं, डाई नहीं लेनी है जिसमें कोई केमिकल हो, वो वाला काम हम नहीं करेंगे। किचन की ही सामग्री से हेयर पैक बनाएंगे जिससे कि बाल बहुत बढ़िया सॉफ्ट हो जाएंगे। तो मेहंदी ले ली है और इसे घोलने के लिए एक सॉस पैन में थोड़ा सा पानी गर्म करेंगे और पानी जब हल्का सा गुनगुना हो जाए तो इसमें हम तीन चम्मच चाय पत्ती ऐड कर देंगे। और पानी को अब यहाँ हमें खौलाना नहीं है, बस हल्का सा गर्म हो जाए तो उसके बाद हम गैस को बंद कर देंगे और इस पानी को ढक के 10 से 15 मिनट तक ठंडा होने के लिए रख देंगे। और 10 मिनट बाद ये पानी रेडी है। तो इस पानी को अब हम चाय की छन्नी से छान के मेहंदी में डाल देंगे और एक बार हिला के मेहंदी को अच्छे से इस चाय पत्ती के पानी में हम घोल लेते हैं। लोहे की कढ़ाई हमने ली है जिससे इसमें बहुत बढ़िया कालापन आ जाएगा और आयरन के भी गुण इसमें आ जाएंगे। जैसा कि आप देख रहे हैं कि मिक्स करते करते ही ये किनारों से काली होनी शुरू हो गई है। तो अब हम इसमें डाल देते हैं एक पाउच कॉफ़ी। अगर आपके बाल ऑयली हैं तो ऑयली बालों के लिए ये हेयर पैक बहुत ही बढ़िया है, बहुत अच्छे स्मूथ बाल हो जाते हैं इससे। तो कॉफ़ी भी हमने ऐड कर दी है। अब इसको एक बार अच्छे से मिक्स कर देते हैं और इसको रात भर के लिए मैं ऐसे ही लोहे की कढ़ाई में पड़ा रहने दूंगी। तो चलिए इसे रख देते हैं हम। और सुबह देखिए मेहंदी हमारी बहुत अच्छी भीग के रेडी हो गई है, अपना पिगमेंट इसने रिलीज़ कर दिया है और लोहे की कढ़ाई की वजह से बहुत अच्छा कालापन इस पैक में आया है। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे एक पूरा अंडा तोड़ के। योक और वाइट पोर्शन दोनों ही हमें इसमें डालने हैं। जैसा कि हम सभी जानते हैं अंडे में बहुत प्रोटीन होता है और बाल प्रोटीन के ही बने होते हैं। तो एक अंडा डालेंगे, इसी के साथ दो चम्मच इसमें हम दही डालेंगे। दही से भी बाल बहुत ही सिल्की और स्मूथ हो जाते हैं। और दही के बाद इसमें हम ऐड करेंगे कोई भी कंडीशनर, आपके घर में जो भी कंडीशनर पड़ा हो वो इसमें ऐड कर दें। तो चलिए हम यहाँ पे ये पाउच वाला कंडीशनर डाल देते हैं। तो इसमें आप अपने बालों की लेंथ के हिसाब से एक, दो या तीन जितने भी लंबे आपके बाल हैं उतना कंडीशनर इसमें डाल दीजिए। इससे क्या होगा कि जो हम सलून में और स्पा में महंगा वाला केराटिन ट्रीटमेंट करवाते हैं, बिल्कुल वही सेम स्मूथनिंग, वही इफेक्ट हमारे घर के इंग्रेडिएंट्स से ही हमारे पैक में आ जाएगा। तो बस अब हम इस सारी सामग्री को आपस में हिला के अच्छे से मिक्स कर देते हैं और एक स्मूथ पेस्ट सा इस पैक का हम बना के तैयार करेंगे। बिल्कुल इस तरह से। तो पैक हमारा रेडी हो गया है। अब इसको हम ब्रश की ही सहायता से जड़ों से लेके और टिप तक पूरे बालों में अच्छे से लगा देंगे और पूरी तरह से सूखने देंगे। इसे सूखने में चाहे दो घंटे लगें, तीन घंटे, ये मौसम पे डिपेंड करता है। आप सूखने दीजिए, उसके बाद जिस तरह से नॉर्मली बालों को रिंस करते हैं रिंस कर लीजिए और धो के सुखाने के बाद कुछ इस तरह का इफेक्ट आपके बालों में आएगा।
ये देखिए बालों में कितनी बढ़िया शाइन और स्मूथनिंग आई है, तो आप भी इसे ज़रूर ट्राई करें। अब हमारा अगला टिप है कि घर में mint powder बना के स्टोर कैसे करें। तो इसके लिए जब पुदीने का सीज़न हो, गर्मी और बारिश के आसपास रहता है ये सीज़न, तब आप काफ़ी सारा पुदीना इस तरह से ख़रीद के धो के उसकी पत्तियों को तोड़ के अलग कर लें और इन पत्तियों को एक न्यूज़पेपर पे फैला के कमरे में ही पंखे के नीचे रख के सुखा लीजिए। याद रखें इसे धूप में नहीं सुखाना है, वरना पुदीने की सारी खुशबू उड़ जाएगी। इस तरह से इसे क्रिस्प कर लें। तकरीबन दो तीन दिन में ये पत्तियां सूख जाती है। उसके बाद मिक्सी में इनको डाल के पीस के इस तरह का पाउडर बना लें और ये जो जिपर लॉक वाली थैलियाँ आती है उसमें आप डाल के इसको फ्रीज़र में स्टोर कर लें। उसके बाद जैसे जैसे ज़रूरत हो छोटी डिब्बी में थोड़ा-थोड़ा पाउडर निकाल के किचन में बाहर रखें और यूज़ कर लें और बचा हुआ पाउडर फिर से जिपर लॉक में वैसे ही फ्रीज़र में रखें। इस तरह से तीन से चार साल ये बिल्कुल ख़राब नहीं होता और पराठे रायते सभी में बहुत अच्छा लगता है। मेरा अगला टिप आपको थोड़ा सा फनी लग सकता है, पर प्रैक्टिकली ये एक बहुत ही इफेक्टिव टिप है। दोस्तों, आजकल इम्यूनिटी बूस्टिंग पे काफ़ी जोर दिया जा रहा है और इंटरनेट पे इस तरह के इम्यूनिटी बढ़ाने वाले काढ़ों की रेसिपी भरी पड़ी है, पर रोज़ प्रैक्टिकली इन काढ़ों को पानी के साथ पीना जो है वो पॉसिबल नहीं हो पाता क्योंकि टेस्टी नहीं लगता है। तो मैं आपको एक बहुत ही स्वादिष्ट तरीका बताती हूँ जिससे कि आप रोज़ इन काढ़ों की जो मसाले हैं उनको कंज्यूम कर पाएंगे। इसके लिए सबसे पहले छोटी इलायची, बड़ी इलायची, काली मिर्च, लौंग, दालचीनी, चक्रफूल, जो भी फ़ायदे वाले मसाले हैं वो एक प्लेट में निकाल लें और मिक्सी में इन सब मसालों को पीस के एक बारीक सा पाउडर बना लें और उसके बाद इनको कंटेनर में फिल कर लें। और आगे से अब जब भी चाय या कॉफ़ी बनाएं तो उसमें आधे से तीन चौथाई चम्मच ये पाउडर ऐड कर लें और उसके बाद इसको अच्छे से खौला लें, दूध और चीनी डालें और आपकी टेस्टी जड़ी बूटियों वाली चाय तैयार है। तो बेस्वाद काढ़ा रोज़ क्यों पीना जब हम उसे चाय में डाल के टेस्टी बना सकते हैं। मेरा अगला टिप है कि घर पे ही मार्केट के टेट्रा पैक में मिलने वाली मसाला छाछ को कैसे तैयार करें। इसके लिए एक बोल या जग में एक किलो छाछ ले लें और उसमें सबसे पहले डालें तीन चौथाई चम्मच भुना पिसा ज़ीरा। इसके बाद इसमें डालें एक चौथाई चम्मच काला नमक और फिर जो mint powder मैंने आपको अभी स्टोर करना बताया है वो इसमें आधा चम्मच डाल दें। अब डालें सादा नमक आधा चम्मच और इनको हिला के मिक्स कर दें। अगर आपके घर पे सौंठ का पाउडर पड़ा है तो वो भी एक चौथाई चम्मच डालें और अच्छे से इन सबको हिला लें। बर्फ़ की चार पांच क्यूब्स डालें और ठंडा सर्व करें, बिल्कुल मार्केट वाला स्वाद आएगा। फ्रेंड्स, हाल ही के एक रिसर्च से पता चला है कि खाने वाला तेल लगातार एक ही तरह का नहीं खाना चाहिए, इसे बार-बार बदलते रहना चाहिए। जैसे कि यहाँ कनोला ऑयल ये ख़त्म हो गया है तो नेक्स्ट जार जो हम खोलेंगे वो होगा ऑलिव ऑयल का और उसके बाद आप चाहें तो पीनट ऑयल या सरसों ऑयल ले लें। ये एक बहुत ही हार्ट हेल्दी तरीका है अपनी कुकिंग में तेल के इस्तेमाल को करने का। तो अगली बार आप जब भी ग्रोसरी की लिस्ट बनाएं तो इस टिप को ज़रूर ध्यान रखें।
इस वीडियो का मेरा लास्ट टिप है कि डोसों को बिल्कुल इस तरह का क्रिस्पी, जालीदार और गोल्डन रंग वाला कैसे बनाएं। इसके लिए आपको क्या करना है कि जब भी आप डोसे का बैटर बनाएं तो उसमें थोड़ा सा भीगा हुआ पोहा भी डाल दें, चाहे वो डोसा दाल चावल का हो या सूजी का। पोहा मिलाएं और साथ ही उसमें डालें तीन चौथाई चम्मच मेथी दाना। ज़्यादा नहीं डालना है, बिल्कुल थ्री फोर्थ से आधा चम्मच ही डालें। ज़्यादा डालेंगे तो डोसा हल्का सा कड़वेपन वाला स्वाद लिया हुआ हो जाता है। तो मेथी दाना थोड़ा सा डालें और पोहा डालें, उसके बाद जैसे नॉर्मल डोसे का बैटर बनाते हैं वैसे बना लें। और इस पोहे और मेथी दाने मिले हुए बैटर से जब आप डोसे उतारेंगे तो एक तो उसका कलर बहुत अच्छा आएगा और बहुत ही क्रिस्पी डोसे उतर के तैयार होते हैं। अब इस डोसे के बैटर से आप स्टफिंग अंदर चाहे कुछ भी भरें, चाहे इस तरह से अनियन मसाला डोसा बना लें या इटालियन स्टफिंग और चीज़ भर के इटालियन डोसा बना लें, चाहे तो चाइनीज़ नूडल भर के चाइनीज़ डोसा बना लें, कवरिंग आपकी एकदम परफेक्ट बनेगी। तो नेक्स्ट टाइम आप जब भी घर में डोसा बनाएं तो इस टिप को ज़रूर फॉलो करें। और देखते ही देखते हमारे टेन useful kitchen tips खत्म हो गए हैं, तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को शेयर करें और अच्छा खाना इसी तरह बनाते रहें।